हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं jkssb je civil और मैकेनिकल पोस्टिस का जो online एप्लीकेशन लिंक है वो एक्टिवेट हो चुका है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं jkssb je civil और मैकेनिकल pwd में जो पोस्टिस निकली हैं उसके लिए। उससे पहले अगर हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर देना अगर अच्छी लगे, और telegram चैनल को ज्वाइन कर दो, उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो jkssb के ऑफिशियल वेबसाइट को आपको ओपन कर देना होगा। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको दिख रहा होगा apply for various posts under advertisement zero five of twenty twenty। तो यहाँ पे कुछ करेक्शन है वो अपडेट हो जाएगी, तो जीरो सिक्स ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी टू आएगा। तो सिंपली आप अप्लाई पे क्लिक कर दें। यहाँ पे इस पे क्लिक करने के बाद एक नई वेबसाइट आपकी Screen के ऊपर ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे ऐसे कि अपडेट हो चुका है, तो आप सिंपली यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर दें। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा। जो पहले इस पोर्टल पे अप्लाई कर चुके हैं किसी भी पोस्टिस के लिए तो उनको कोई न्यू अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं है। आपको सिंपली अपनी ईमेल आईडी पासवर्ड फिल करना होगा और लॉगिन पे क्लिक कर देना होगा। अगर आप फर्स्ट टाइम इस पोर्टल पे अप्लाई कर रहे हैं किसी भी पोस्टिस के लिए, यानी कि जेई सिविल या और कोई पोस्टिस आपने अप्लाई नहीं किए है इस पोर्टल पे, तो आपको यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कर देना होगा और यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करना होगा। मोस्टली जो भी जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट्स हैं उनका अकाउंट यहाँ पे होगा, क्योंकि बहुत सारी पोस्टिस पहले भी आई थी वो तो उन्होंने फिल की होंगी। तो आपको सिंपली यहाँ पे अगर आपका अकाउंट है तो आप सिंपली ईमेल आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर दें। अगर आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप फॉरगेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली मैं अपना ईमेल आईडी पासवर्ड डालूंगा और यहाँ पे जो I am not a robot इस बॉक्स पे क्लिक कर दूंगा और लॉगिन पे क्लिक कर दूंगा। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद इस तरह से डैशबोर्ड आपकी Screen के ऊपर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे जैसे कि आपको दिख रहा होगा Advertisement नंबर जीरो सिक्स ऑफ twenty twenty two. तो यहाँ पे Advertisement भी हम देख लेते हैं। वैसे तो मैंने आपको दिखाई थी लास्ट टाइम, तो उसको डाउनलोड कर देते हैं। तो यहाँ पे सिंपली अभी Advertisement को ओपन करके दिखा देता हूँ आप। तो जैसे कि आपको Advertisement नोटिफिकेशन शो हो रही होगी Screen के ऊपर, ये, ये नोटिफिकेशन मैं ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ। तो यहाँ पे पोस्टिस जैसे कि आपको पता ही होगा 855 पोस्टिस हैं, 190 मैकेनिकल की हैं और 855 सिविल की हैं। टोटल नंबर ऑफ पोस्टिस 1045 है। और आज से ये एप्लीकेशन फिल होना स्टार्ट हो चुकी है और ट्वेंटी ऑफ दिसंबर तक इसकी जो है लास्ट डेट हो जाएगी। तो सिंपली चलते हैं Screen के ऊपर दोबारा से। तो यहाँ पे वेबसाइट पे आपको सिंपली अप्लाई पे क्लिक कर देना होगा। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, जूनियर इंजीनियर सिविल या जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल, उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये जो पोस्टिस है वो यूटी कैडेट की है, तो आपको सिंपली यहाँ पे इस बॉक्स पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे यूटी पे सिलेक्ट करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आता है नेक्स्ट प्रेफरेंस। तो प्रेफरेंस का यहाँ पे कोई इशू नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो पोस्टिस हैं वो ये एक ही है यूटी कैडेट की पोस्ट है। आपको सिंपली यहाँ पे वन लिख लेना होगा। वन लिखने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपनी जो डिटेल्स है वो फिल करनी होगी। जैसे कि आपका सबसे पहले सैल्यूटेशन आएगा, यहाँ पे मिस्टर मिसिस मिस जो भी है वो आप सेलेक्ट कर दें। नेक्स्ट आपका फर्स्ट नेम ऑटोमेटिकली फिल होगा, लास्ट नेम आपका ऑटोमेटिकली फिल होगा, मिडिल नेम आपका ऑटोमेटिकली फिल होगा। आपको यहाँ पे फादर नेम फिल करना होगा, मदर नेम फिल करना होगा, जेंडर आपको सिलेक्ट कर देना होगा। उसके बाद आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं वो आपको कैटेगरी सेलेक्ट कर देनी होगी। नेक्स्ट आपको यहाँ पे अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आप सिंपली यहाँ पे यस पे क्लिक, क्लिक कर दें, अदरवाइज नो। फिजिकल हैंडीकैप है तो यस पे क्लिक करें, अदरवाइज नो पे क्लिक कर दें। नेक्स्ट आपको स्क्रॉल डाउन करना होगा। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आता है डेट ऑफ बर्थ। आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल कर देनी होगी। सिंपली इस पे क्लिक करें और यहाँ पे सबसे पहले आप अपना ईयर सेलेक्ट करें, जो भी आपका ईयर है वो आप सेलेक्ट करें, मंथ सेलेक्ट करें और डेट को सेलेक्ट कर दें, ऑटोमेटिकली ये फिल हो जाएगा। तो नेक्स्ट आपको स्क्रॉल डाउन करना, नीचे वेदर मैरिड येस और नो जो भी आपका है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट नंबर फिल कर देना होगा। सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी तहसीलदार ने इशू किया तो तहसीलदार अपना लिख लें यहाँ पे। नेक्स्ट आपको डिवीजन यहाँ पे सेलेक्ट करनी होगी, जिस भी डिवीजन से आप बिलोंग करते हैं, जम्मू या कश्मीर, जो भी डिवीजन आपकी है वो आप सेलेक्ट कर दें। नेक्स्ट आपको डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर देनी होगी, जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट होगी, और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट आपको परमानेंट एड्रेस यहाँ पे फिल करना होगा, जिसमें आपका हाउस नंबर, रूम नंबर जो भी है। नेक्स्ट लोकेलिटी, मोहल्ला, वार्ड नंबर अगर आपका कोई है वो आप सेलेक्ट कर दें। विलेज आप अपनी सेलेक्ट कर दें। नेक्स्ट आपको डिवीजन सेलेक्ट करनी होगी, अपनी डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करना होगा। नेक्स्ट आपको तहसील को सेलेक्ट करना होगा। ब्लॉक अगर आपका आपको याद है तो आप फिल कर दें, पंचायत अपनी फिल कर दें, पिन कोड यहाँ पे फिल कर दें। जो भी आपको ये रेड कलर के स्टार दिख रहे हैं वो मैंडेटरी है। अदर पार्ट जो पार्ट है वो अगर आप जानते हैं तो आप लिख लें, अदरवाइज ब्लैंक छोड़ सकते हैं। बट जो रेड स्टार होंगे वो आपको फिल करने हैं मैंडेटरी। नेक्स्ट आपको अपना क्रॉसपोंडेंस एड्रेस फिल करना होगा। अगर आपका permanent and correspondence address same है तो आप सिंपली येस पे क्लिक कर दें, अदरवाइज नो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दोबारा से जो है वो फिल करना होगा अपना जो भी आपका क्रॉसपोंडेंस एड्रेस है। ये फिल करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट आता है कैटेगरी ऑफ एप्लीकेंट। तो कैटेगरी में आपकी जो भी कैटेगरी होगी वो ऑटोमेटिकली यहाँ फिल होगी, क्योंकि आपने फर्स्ट स्टेप में पर्सनल डिटेल्स में फिल की होगी। नेक्स्ट आपको यहाँ पे date of issuing of certificate यहाँ पे फिल करना होगा और इशूइंग अथॉरिटी जो भी होगी वो आपको फिल करनी होगी, तहसीलदार या जिसने भी आपको इशू किया है आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट। तो जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स होंगे उनको ये शो नहीं होगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे are you specially abled person अगर है तो यस, अदरवाइज नो पे क्लिक कर दें। Are you an employee of Jammu and Kashmir government, yes, otherwise no पे क्लिक कर दें। एक्स सर्विसमैन है तो यस, अदरवाइज नो पे क्लिक करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। नेक्स्ट आपको क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स डिटेल्स को फिल करना होगा। अगर आपके ऊपर कोई भी एफ आई आर रजिस्टर्ड है तो यस, अदरवाइज नो पे क्लिक कर दें। तो हमारा ऐसा कुछ है नहीं तो हम सिंपली यहाँ पे सबको नो कर देंगे। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे फिल कर सकते हैं डिटेल्स को देखने के बाद, कोई भी केस वगैरह अगर आपके ऊपर है क्रिमिनल का, अदरवाइज नो पे क्लिक कर दे जो स्टूडेंट्स हैं। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट आपका आ जाएगा क्वालिफिकेशन डिटेल्स, यहाँ पे आपको अपनी टेंथ की डिटेल्स फिल करनी होगी, जो भी आपका बोर्ड है, जम्मू कश्मीर बोर्ड है, सीबीएसई है, आईसीएसई है या अदर कोई भी है, वो आप सेलेक्ट कर दें। नेक्स्ट आपको परसेंटेज टेंथ की यहाँ पे फिल करनी होगी, टेंथ का रिजल्ट यहाँ पे फिल करना होगा, कितने मार्क्स आपके आए हैं, ऑब्टेन्ड मार्क्स यहाँ पे लिखने होंगे और मैक्सिमम मार्क्स जितने मार्क्स थे आपके टेंथ में, यानी कि अगर 500 है 500 यहाँ पे फिल कर दो और कितने में से 500 में से कितने आए हैं वो आपको यहाँ पे ऑब्टेन्ड मार्क्स में फिल कर देने होंगे। नेक्स्ट आपको ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का भी सेम आपको बोर्ड सेलेक्ट करना होगा, ट्वेल्थ परसेंटेज यहाँ पे लिखनी होगी, रिजल्ट डेट यहाँ पे लिखना होगा, कितने मार्क्स आपके आए हैं वो आपको लिखने होंगे और कितने मार्क्स थे आपके, यानी कि टोटल नंबर ऑफ मार्क्स कितने थे, कितने में से कितने मार्क्स आपके आए हैं वो आपको यहाँ पे फिल करने होंगे। नेक्स्ट आपका आता है do you have degree from any recognised university, तो यस पे क्लिक कर दें। अगर आपका डिप्लोमा है तो डिप्लोमा पे करें, अगर आपकी कोई I M I E section है तो आप सिंपली यहाँ पे यहाँ से यस करके सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये डिटेल्स को फिल करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे ऐसे मेरी डिग्री है तो मैं डिग्री पे सेलेक्ट करूंगा, यहाँ पे टेक्निकल डिग्री यहाँ पे दिखाएगा, डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग। अगर आपकी मैकेनिकल है तो मैकेनिकल यहाँ पे शो करेगा अगर आपने मैकेनिकल सेलेक्ट किया है। ये सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको नेम ऑफ इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी जो भी है वो आपको यहाँ पे फिल करनी होगी। टेक्निकल डिग्री परसेंटेज जो आपकी है वो आपको यहाँ पे फिल करनी होगी। टेक्निकल डिग्री रिजल्ट जो आपका है वो आपको यहाँ पे फिल करना होगा। ऑब्टेन्ड मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे फिल करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। अगर यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स हैं उनकी सीजीपीए होती है तो उनको वो कन्वर्ट कर दें परसेंटेज में, ठीक है। इसके रिगार्डिंग मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, वो आप देख लें। आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आपको फिल करना है। मैं आपको एक एग्जाम्पल करके बता देता हूँ। अगर आपके मार्क्स 85% हैं, यानी कि एट, एट पॉइंट फाइव सी जी पी है, तो आपको सिंपली एट फिफ्टी थाउजेंड में से एट फिफ्टी आपको यहाँ पे फिल कर देना होगा। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। देखिए जब भी कोई भी यूनिवर्सिटी होती है तो अगर उनकी सी जी पी है तो उनका एक कन्वर्जन फार्मूला होता है कि उनकी, उनकी जो परसेंटेज वगैरह निकालनी होती है उसके लिए एक कन्वर्जन फार्मूला होता है। जैसे कुछ यूनिवर्सिटी का जो है वो टेन होता है और किसी का नाइन पॉइंट फाइव ही होता है। तो आप अपनी यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग देख लें, वो आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे भी दिख जाएगा, जहाँ तो आप अपनी जो आपकी फाइनल ईयर की मार्कशीट है उसकी बैक साइड पे भी होता है। जैसे कि कुछ यूनिवर्सिटीज हैं वो टेन के साथ मल्टीप्लाई करती हैं और कुछ नाइन पॉइंट फाइव के साथ करती हैं। ये अपने अकॉर्डिंग आप देख लें, जो भी आपकी यूनिवर्सिटी का है वो करने के बाद आपको उसी अकॉर्डिंग जो आपकी परसेंटेज मार्क्स है वो आपको फिल करने होंगे। और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। नेक्स्ट आपका आएगा अदर डिटेल्स, तो यहाँ पे आप सिंपली येस पे क्लिक कर दें। जो भी आपकी क्वालिफिकेशन प्रेस्क्राइब्ड की गई है Advertisement में उसके अकॉर्डिंग अगर आप एलिजिबल हैं तो येस पे क्लिक कर दें। नेक्स्ट आपको यहाँ पे सेंटर चूज करना होगा, जम्मू डिवीजन, कश्मीर डिवीजन, जहाँ पे आप सेलेक्ट करना चाहते हो आप सेलेक्ट कर दें। नेक्स्ट आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद एक डिक्लेरेशन आएगा, वो डिक्लेरेशन को आप पढ़ लें ध्यान से, और यहाँ पे आपको I agree पे क्लिक करना होगा और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक मेन स्टेप आता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है यहाँ पे अपना फोटोग्राफ या सिग्नेचर अपलोड करने में, तो आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको सिंपली कुछ नहीं करना, लेस देन वन एम बी का आपका फोटो होना चाहिए और सिग्नेचर भी आपका वन एम बी से कम का होना चाहिए। तो यहाँ पे आप ब्राउज करेंगे सिंपली, नेक्स्ट मैं सिग्नेचर को यहाँ पे ब्राउज कर दूंगा और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे जो मेरे सिग्नेचर एंड वो फोटो, जो सिग्नेचर एंड फोटो है वो अपलोड हो चुका है। तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपली सेम प्रोसेस करना है। आपके भी जो सिग्नेचर एंड फोटोग्राफ है वो अपलोड हो जाएंगे। समटाइम्स जो वेबसाइट में थोड़ा टेक्निकल बग रहता है तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, थोड़ा वेट करना है और वेट करने के बाद आप अपना अपलोड कर दें और कोशिश करें कि लास्ट डेट तक आप वेट ना करें, पहले ही अप्लाई कर दें इसके लिए। तो नेक्स्ट आपको सिंपली ये अपना जो फॉर्म है वो आप प्रीव्यू करें, अच्छे से देख लें कि कोई मिस्टेक तो नहीं है। अगर मिस्टेक नहीं है तो आप सिंपली यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन दिखेगा, बिल डेस्क, इस पर क्लिक कर दें। सिंपली प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर दें। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जो भी आपके पास है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, कोई भी आपके पास कार्ड है वो आप सिंपली यहाँ पे सिलेक्ट कर दें और यहाँ पे पेमेंट कर दें। यहाँ पे मैं हाइड रखूंगा इस डिटेल्स को। तो यहाँ पे पेमेंट करने में अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, या आप हेल्प डेस्क जो jkssb की ईमेल है वहाँ पे भी मेल कर सकते हैं इसके रिगार्डिंग, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है टेक्निकली। जो पेमेंट है वो हो चुकी है, पेमेंट सक्सेसफुली डन। तो सिंपली इस प्रिंट आउट को आप रख लें अपने पास। यहाँ पे आपको सिंपली नीचे दिखेगा प्रिंट पे क्लिक कर दें और प्रिंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप अपनी जो भी फाइल है वो एप्लीकेशन फॉर्म अपना सेव करके रख सकते हैं। तो इस तरह से आप simply jkssb je civil mechanical की जो पोस्ट है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो कोशिश करें कि लास्ट डेट से पहले पहले अप्लाई कर दें, क्योंकि लास्ट डेट में कुछ बग्स रहते हैं, थोड़ी साइट में साइट बिजी हो जाती है तो आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल नहीं कर पाते। तो जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दें। jkssb की जो भी बीटेक डिप्लोमा स्टूडेंट्स हैं वो अप्लाई करें jkssb je civil and mechanical posts के लिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching this video.